मायवती के रक्षक वो कारकरता जो अपने नेता की सुरक्षा में जी जान से जुटे रहते हैं मायवती के रक्षकों की इस सेना का नाम है बहुजन वॉलेंटियर फोर्स जब बहंजी का हेलिकाप्टर उतरता है तो भीड रोकती है बीवीएफ जब मायवती मंच पर होती है तो रैली को विवस्तित करती है बीवीएफ सफेड ड्रेस, सुर्पर नीली ठोपी, कंधे पर पुलिस के तरह निशान यह है बहुजन वॉलेंटियर फोर्स यानी बीवीएफ का चल्वा जो उन्हें बागे सबसे लग करता है यह है मुरारिलाग जो पार्टी की दी हुई वर्दी पहन का ड्यूटी में जुटे है कुछ जंडा फेराते हैं तो कुछ दंडा हाथ में ले ड्यूटी करते हैं जब आसपास इलाके में रैली होती है तो यह लोग पार्टी की दिवही वर्दी पहन कर पहुँच जाते हैं ड्यूटी निभाने जितना पुरुष उतनी महला है मौजूद होती हैं बीवीएफ में नेली साड़ी और सफेद लाउस धेंकर महला कारे करता खुद को द्वारानवीत महसूस करती हैं जंद समा में सुरक्षय ववस्ता बनाए रखने के लिए पुलिस की मदद का जिम्मा इनी वॉलिंटर्स के पास रहता है बीवीएफ में करीब 27,000 जवान हैं अधिकांज के उम्ब 18-40 साल के बीच हैं बीवीएफ जवानों को पुलिस की तरह बाटा गया है इसमें CEO हैं, दारोगा हैं, SO हैं, Constable है सभी को अपनी प्रमोशन की उम्मीद भी रहती है 50 उर्पे देकर भोजन समाज पार्टी का सदस्य बनने के बाद ही इस वालिंटर्फोर्स में शामिल हो सकते हैं इस काम के लिए ना तो पैसा मिलता है और नहीं माँगा जाता है लेकिन उम्मीद जरूर रहती है कि बीएसपी सरकार आने पर घर में किसी की नौकरी लग जाएगी लेकिन मायवती की रक्षक अपनी बाद पहंजी तक नहीं पहुँचा पाते इसका अफसूस उन्हें रह जाता है सुल्तानपुर से एबीपी न्यूस समवादाता विनीता यादाव की रेपोर्ट